हेलो फ्रेंड्स दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि कई लोगों के चहरे पर मोहासे निकलाते हैं फिर चाहे वो गुरुष हो या फिर महीरा देखिए कई लोगों के मन में मोहासो को लेकर काफी गलत फेहमिया भी हैं चलिए आप जानते हैं उन गलत फेहमियों के बारे में ता कि अगर आपके मन में भी वो गलत फेहमिया है तो आप उपने मन से आसानी से हटा सके दोस्तों कई लोगों का मानना होता है कि अगर हम बार बार अपना चहरत होते हैं तो उसके वज़े से हमारे चहरे पर मुहासे हो जाते हैं जबकि ये बिल्कुल भी सत्य नहीं है अगर आप अपने चहरे को बार बार वाश करते हैं तो उसकी वज़े से चहरे से dirt, impurities और bacterias खतम होते हैं और अगर आपके चहरे पर bacterias होंगे ही नहीं तो आपके चहरे पर महासे कैसे निकल सकते हैं इसलिए जो लोग ये सोचते हैं कि बार-बार face wash करने से आपके चहरे पर महासे होते हैं तो ये विल्कुर गलत है कई लोगों का मानना ये भी है कि अगर हम चॉकलेट्स या फिर cold drinks का सेवन करते हैं तो उसकी वज़े से हमारे चहरे पर महासे निकल जाते हैं वैसे ये बात काफी हत्तर वलत है लेकिन अगर आप बहुत ज्यादा मातरा में चॉकलेट और शराब का सेवन करते हैं तो उसकी वज़े से आपको obesity की problem होती है पेट के अंदर सही तरीके से खाना digest ना होने की problem होती है और जब हमारा पेट खराब होता है तो कई बार उस वज़े से आपके चहरे पर महासे निकल सकते हैं हाला कि अगर आप कभी कभार ड्रिंक करते हैं और चॉकलेट खाते हैं तो उसकी वज़े से चहरे पर महासे नहीं निकलते हैं कई लोगों का मानना ये भी है कि अगर हम बलत तरीकी की cream का इस्तेमाल करते हैं तो महासे हो जाते हैं ऐसा भी नहीं है हाँ ये जरूर हो सकता है कि अगर आपने किसी और का make-up यूज किया है जिसके चहरे पर महासे होते हैं तो वो संक्रमन आपको फ्रे में मिल सकता है और उसकी वज़े से आपके चहरे पर महासे निकल सकते हैं तो दोस्तो ये हैं कुछ ऐसी गलत फैमिया जो लड़कियों और लड़कों दोनों के ही मन में होती है इसलिए अपने आप से इन गलतियों को अलग करिए और अपने चहरे पर अगर महासे निकल भी रहे हैं तो उन्हें एग्नॉर करके फेस मास्क लगाईए ताकि आपके चहरे से महासे दूर हो सके और घलत फैमिया आपके मन से दूर हो सके मेरी ब्यूटी और हैल्स से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सब्सक्राइब कीजिए